आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप जीपे का साउंड पॉड में LanguageChange कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो साउंड पॉड देख रहे हैं, ये साउंड पॉड बहुत सारे लोग यूज करते हैं, बट इसका एक प्रॉब्लम आता है, ये इंग्लिश में डिफॉल्ट लैंग्वेज रहते हैं। तो बहुत सारे लोग चाहते हैं जो हिंदी में करने के लिए, और जो अलग अलग लैंग्वेज अपडेट हो चुका है तो वो भी करना चाहते हैं। बट अभी मैं आपको बताऊंगा तो दोनों लैंग्वेज है, एक हिंदी और एक इंग्लिश। तो कैसे आप करेंगे मैं आप लोग को सिंपल तरीके से दिखाता हूँ, एकदम ईजी प्रोसेस है। एक बार देख लीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम जरूर सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो चलिए पहले आपको क्या करना है, साउंड बॉक्स के ऊपर इतना सारा स्विच आपको मिलता है। ये है पावर ऑफ ऑन करने के लिए, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन करने के लिए। इसके बाद जो है मेनू बटन, इस स्विच को प्रेस करते हैं तो रिपीटेड मैसेज सुनाते हैं, last three transaction and last one transaction. पहले आपका जो है स्पीकर ऑन है कि नहीं ये देख लीजिए। अभी हमारा स्पीकर ऑन है। अभी मेनू बटन को कुछ टाइम प्रेस करके रखना है। फोर जी आ चुका है। इसके बाद प्लस वाले बटन को एक बार प्रेस करिए, ये लैंग्वेज एल आ चुका है इंग्लिश। इसके बाद इसको कुछ टाइम प्रेस करके रखिए, दोनों डॉट आ चुका है। इसके बाद अगेन प्लस वाले बटन को क्लिक करना है, देखिए हिंदी हो चुका है और कुछ करने का जरूरत नहीं है। ये वाइब्रेट होगा अभी। अभी इसका जो लैंग्वेज है ये चेंज हो चुका है। इस तरफ से ही साउंड बॉक्स का LanguageChange कर सकते हैं। साउंड बॉक्स का LanguageChange करने के बाद साउंड बॉक्स जो बोलना बंद कर देता है, वॉइस नहीं आते हैं। तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बना के रखे हैं, उसका प्रॉब्लम कैसे सॉर्ट आउट करे वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक देके रखे, वो जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो, बट मैं अभी सुनना चाहता हूँ तो इसके अंदर साउंड आता है कि नहीं।
पिछला भुगतान है रुपए।
ये हिंदी में अभी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। पहले लास्ट ट्रांजैक्शन बता रहा था, अभी पिछला भुगतान बता रहा है। इसी तरफ से इजी वे में इस साउंड पॉड का LanguageChange कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।